नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग क्लास सिक्स का जो चैप्टर टू है, क्या कब कहां और कैसे, उसका पार्ट टू करने वाले हैं। इसका फर्स्ट जो पार्ट है चैप्टर टू का वो ऑलरेडी डाल दिया गया है, तो ये चैप्टर टू का पार्ट टू है और इस इस वीडियो में हम लोग चैप्टर टू कंप्लीट करने वाले हैं। तो अभी तक आप चैप्टर टू का फर्स्ट पार्ट नहीं देखे हैं तो वो जा कर के पहले देख लीजिए, उसके बाद चैप्टर टू का क्या कब कहां और कैसे का पार्ट टू देखिएगा, यानी कि ये वाला वीडियो, ठीक है। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जो इस चैप्टर का चैप्टर टू का फर्स्ट पार्ट है उसमें हम लोगों ने यहाँ पे रेडियो कार्बन विधि को समझा था कि रेडियो कार्बन विधि क्या होता है, और उसके बाद हम लोग यहाँ से आगे जो बचा हुआ पार्ट है उसको देखते हैं, ठीक है। तो इसमें पढ़ पढ़ना है तिथियों का मतलब, यानी कि तिथि का क्या मतलब होता है। जैसे हिस्ट्री में तिथि का क्या इम्पोर्टेंस है, Tithi ka matlab क्या होता है, डेट। तो डेट्स का क्या इम्पोर्टेंस है उसके बारे में समझते हैं, और ये भी समझेंगे कि डेट को निर्धारण कैसे किया जाता है, कैसे हम डेट लिखते हैं कि आज 2009 मान लीजिए क्या है 2021 है, उसके बाद 2022 होगा, ये कैसे होगा, क्या होगा, ये सब चीज़ को समझते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तिथि भारत में सबसे पहले कौन से कैलेंडर चलते थे, उसके बाद अब ये जो कैलेंडर चलता है वो कौन सा कैलेंडर है और ये कैलेंडर कैसे काम करता है, ये सारी चीज़ों को हम लोग डिटेल में जानेंगे, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं। तो हमें पढ़ना क्या है, तिथियों का मतलब, Tithi ka matlab क्या होता है। तो पहले जानते हैं कि प्राचीन काल में हमारे देश में तिथियों की गणना विक्रम संवत और शक संवत के आधार पर किया जाता था, ठीक है। तो हमारे देश में प्राचीन काल में ये ग्रेगोरियन कैलेंडर आने से पहले हमारे देश में तिथियों की गणना कौन से कैलेंडर से होता था, तो हमारे देश में होता था विक्रम संवत और शक संवत के आधार पर होता था। और लेकिन अब पूरे विश्व में एक मानक के रूप में तिथियों की गणना मुख्यतः ईसाई धर्म प्रवर्तक ईसा मसीह के जन्म की तिथि से की जाती है। यानी कि अब जो तिथि का निर्धारण किया गया है वो कैसे किया गया है, तो ईसाई धर्म के जो धर्म प्रवर्तक थे जिनका क्या नाम है, ईसा मसीह, तो ईसा मसीह का जब जन्म हुआ था उनके जन्म वर्ष के आधार पे अब क्या किया जाता है कि तिथियों का निर्धारण किया जाता है। अब इसमें होता क्या है कि इसमें ईसा मसीह के जीवन को शून्य वर्ष माना जाता है, यानी कि जब ईसा मसीह जिस वर्ष जन्म लिए थे उस वर्ष को क्या मान लिया गया, तो शून्य मान लिया गया। मान लीजिए ईसा मसीह का जन्म इस वर्ष हुआ था तो इस वर्ष को क्या मान लिया गया, शून्य मान लिया गया। अब इसके बाद जितना भी समय होगा उसको पॉजिटिव में, यानी कि पहले, यानी इसको समझने से पहले एक चीज़ आपको बताते हैं क्या, आ, आप नंबर सिस्टम जब पढ़े होंगे संख्या रेखा, तो संख्या रेखा में क्या पढ़ाया जाता है कि एक लाइन ड्रॉ की जाती है और इसी लाइन पे सारे संख्याओं को दर्शाया जाता है। तो हम लोग क्या करते हैं कि इसके बीचों बीच में क्या एक संख्या जीरो मानते हैं। क्या मानते हैं? जीरो। अब जीरो से दाएं तरफ जब हम आगे बढ़ेंगे तो उधर की संख्याएं क्या होंगी? पॉजिटिव होंगी, यानी कि इधर प्लस वन होगा, प्लस टू होगा, प्लस थ्री होगा, ऐसे करते करते प्लस फोर होगा और dot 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 infinite तक जाता है। ठीक उसी तरीके से अगर जीरो के लेफ्ट साइड में हम जाते हैं तो क्या करते हैं, यहाँ माइनस वन होगा, माइनस टू होगा, इधर क्या होगा, माइनस थ्री होगा, ऐसे करते करते dot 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 minus तक इनफाइनाइट तक जाते हैं। ठीक है, तो उसी तरीके से जब ईसा मसीह का जन्म हुआ तो उस समय को क्या मान लिया गया, जीरो मान लिया गया। अब उनके पहले भी तो टाइम था ना, उनके पहले भी तो लोग, उनके जन्म के पहले भी तो लोग रहा करते थे। जैसे एक छोटा सा और एग्जाम्पल देते हैं, मान लीजिए जब आपका जन्म हुआ, जो आपका डेट ऑफ बर्थ है उसके पहले, यानी कि मान लीजिए अगर एक एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं, मान लीजिए आपका जो जन्म हुआ था वो 2005 में हुआ था। कब हुआ था? 2005 में। तो 2005 से पहले भी तो कोई टाइम टाइम रहा है ना, पहले भी तो लोग रहते थे, पहले भी समय था। तो उन समय को हम कैसे डिफाइन करें? तो मान लीजिए आपका जो जन्म था वो 2005 में हुआ, तो उसको हम क्या मान लेते हैं, जीरो मान लेते हैं कि उसी समय से समय की शुरुआत हुई। तो अगर मान के चलते तो आपके जो ईयर था जिसमें जन्म हुआ था आपका, उसको जीरो मान लेते हैं। तो उसके पहले वाला जो समय होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, बीसी बोलेंगे। यानी कि यहाँ पे ईसा मसीह के रूप में अब अगर हम देखते हैं तो हम लोग क्या करेंगे कि ईसा मसीह का जब जन्म हुआ था जिस वर्ष, तो उस वर्ष को क्या मान लिया गया, जीरो मान लिया गया, और उनके पहले वाले जो समय थे उनको बीसी बोला गया। क्या बोला गया, बीसी। और अब जब ये समय था तो उसको आ, क्या है कि घटते क्रम में आएगा, मतलब कि मान लीजिए जो पचास हज़ार साल पहले की बात है, उसके बाद दस हज़ार साल आएगा, उसके बाद एक हज़ार साल आएगा, उसके बाद पाँच सौ वर्ष आएगा, उसके बाद सौ वर्ष आएगा, और उसके बाद फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और ईसा मसीह के जन्म के पहले का जो समय होगा उसको क्या बोलेंगे, बीसी बोलेंगे। क्या बोलेंगे, बीसी, या फिर Hindi में इसको ईसा पूर्व भी बोलते हैं, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के पहले वाला समय। तो इसके पहले की अगर कोई बात होगी, इसके पहले की, इनके जन्म के पहले की जो भी घटनाएं होंगी उनको क्या बोला जाएगा, बीसी बोला जाएगा। इससे पता चल जाएगा कि अच्छा ये ईसा मसीह के जन्म के पहले की बात हो रही है। ठीक है, उसके बाद ईसा मसीह के जन्म के बाद का जितना भी समय होगा उसको क्या बोला जाता है, एडी बोला जाता है। एडी का मतलब क्या होता है, एनो डोमिनी, मतलब ईश्वर का ईरा। एनो डोमिनी का मतलब क्या होता है, ईश्वर का समय, ईश्वर का वर्ष, तो ये बोला जाता है। तो अभी तक, अभी क्या है, 2021 चल रहा है, मान के चले दो, ये क्या चल रहा है 2021, तो 2021 एडी बोलेंगे इसको, क्या बोलेंगे, 2021 एडी। ठीक है, और इनके पहले वाला जो समय होगा उसको क्या बोलेंगे, बीसी बोलेंगे। यानी तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करा है, कि वही बात यहाँ पे लिखी गई कि जैसे यदि कोई 2019 ईस्वी <clears throat> एडी लिखी हुई है लिख देते हैं तो इसका तात्पर्य है कि ईसा मसीह के जन्म के बाद के 2009वें वर्ष से है। इसी प्रकार यदि वह 2500 ईसा पूर्व लिखा हुआ मिलता है तो इसका अर्थ ये होता है कि ईसा मसीह के जन्म के 2500 वर्ष पहले का समय की बात की जा रही है। ठीक है, तो तिथि निर्धारण को इस ग्राफ से समझा जा सकता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ईसा मसीह के जन्म को क्या मान लिया गया, जीरो, और उनके पहले वाला जो समय उसमें बीसी लगा दिए, और उनके बाद के जन्म के जन्म के बाद वाला जो समय उसको क्या बोला गया, एनो डोमिनी बोला गया। तो ये आई होप क्लियर हो गया होगा आपको, ये तिथि निर्धारण में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे है Bhougolik pristbhumi. तो फ्रेंड्स एक बात और आपको यहाँ पे समझनी चाहिए क्या कि आ, किसी भी प्लेस का जो हिस्ट्री है ना, मान लीजिए ये कोई प्लेस है तो इस प्लेस का जो हिस्ट्री होगा ना, इस इस हिस्ट्री को कौन सा चीज़ प्रभावित करता है, तो उसका भौगोलिक स्थिति प्रभावित करता है। मतलब यहाँ पे क्या घटनाएं हुई होंगी, आ, लोग कैसे रहे होंगे, या फिर इस जगह की जितनी भी घटनाएं हैं वहाँ की भौगोलिक परिस्थितियों के ऊपर निर्धारित होती है। मतलब यहाँ पे जैसी इस जगह की जैसी भौगोलिक स्थिति होगी वैसी ही उस जगह का क्या होगा, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि होगा। ठीक है, तो भारत किस भौगोलिक परिस्थिति में है, कहाँ पे स्थित है, उसी के आधार पे भारत का हिस्ट्री क्रिएट हुआ होगा, हिस्ट्री बना होगा। ठीक है, तो पहले ये समझते हैं कि भारत की भौगोलिक पृष्ठभूमि क्या है, मतलब भारत में कौन से प्लेस कैसे हैं, क्या हैं, उन सभी चीज़ों को इस सेक्शन में समझेंगे। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं। तो क्या है कि प्राचीन काल से लेकर के अब तक भारत के इतिहास के को समझने के लिए सर्वप्रथम उसकी भौगोलिक रूपरेखा की जानकारी आवश्यक है। जाहिर सी बात है कि अगर आप किसी प्लेस के बारे में जानना चाहते हैं, प्लेस पे किसी भी जगह पे हुई घटनाओं के बारे में समझना चाहते हैं, तो आपको ये भी समझना पड़ेगा कि वहाँ की भौगोलिक स्थिति क्या है, वो किस क्षेत्र में पड़ता है, वहाँ पे जंगल है, पहाड़ है, नदियाँ हैं, क्या है, रेगिस्तान है, मरुस्थल है, क्या है, शहर है, गांव है, क्या है। उन सारी चीज़ों को जब तक नहीं समझिएगा तब तक आप उस प्लेस की हिस्ट्री को नहीं समझ पाइएगा और वो घटनाएं क्यों हुई उनकी रीज़न को भी आप नहीं समझ पाइएगा। तो इसलिए हमें सबसे पहले क्या जानना जरूरी होता है, किसी भी प्लेस की भौगोलिक पृष्ठभूमि। ठीक है ना, तो इसको तो क्या है कि भौगोलिक दृष्टिकोण से भारत को मुख्यतः चार भागों में बांटा जा सकता है। तो ये भी आपके आपसे कोई क्वेश्चन कर सकता है क्या कि भौगोलिक पृष्ठभूमि के आधार पर भारत को कितने हिस्सों में बांटा जा सकता है, तो आप क्या बोलिएगा कि भारत को भौगोलिक पृष्ठभूमि के आधार पर चार ही भागों में बांटा जा सकता है। पहला, उत्तर के पर्वतीय प्रदेश जो तराई के जंगलों से प्रारंभ होकर के हिमालय के शिखर तक फैले हुए, इसमें कश्मीर, कांगड़ा, कुमायूं तथा सिक्किम के प्रदेश शामिल हैं। आपको दिखाते हैं यहाँ पे। तो, तो फ्रेंड्स ये वाला जो प्लेस है ये वाला जो प्लेस है, यानी कि ये जो हिमालय के तराई वाला एरिया से लेकर के इधर नॉर्थ वाला जो एरिया है, इसको एक हिस्से में क्या कर दिया गया है, डिवाइड कर दिया गया है, ठीक है। जिसमें जम्मू कश्मीर हो गया, कांगड़ा हो गया, कुमायूं हो गया, सिक्किम हो गया, ये सारे क्षेत्र आते हैं। यानी कि ये जो हिमालय की तराई वाला एरिया बोला जाता है, इसके नॉर्थ यानी कि इसके उत्तर वाले जितने भी एरिया है इनको क्या बोला जाता है, तराई का एरिया। तराई के एरिया से, हिमालय की तराई से लेकर के हिमालय के जो पर्वतीय क्षेत्र है, इनको एक हिस्सों में, एक पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। उसके बाद उत्तर का मैदान, उसके बाद भारत को और कौन से हिस्से में डिवाइड किया गया तो वो है उत्तर का मैदान, जो अपनी उपजाऊ भूमि और अधिक पैदावार के लिए प्रसिद्ध है। इसमें सिंधु, गंगा, यमुना तथा उसकी सहायक नदियों से सिंच नदियों से सिंचाई का काम होता है। यह जो क्षेत्र है वो क्या है, सर्व सर्वाधिक उपजाऊ है, ठीक है। तो तो जो उत्तर का मैदान है वो कौन, वो कहाँ पे है, तो ये देख लेते हैं कि भारत का उत्तरी मैदान कहाँ पे आता है। तो ये वाला जो एरिया है ना, ये ये तो उत्तरी का पर्वतीय पर्वतीय क्षेत्र हो गया। उसके बाद ये वाला जो एरिया है, यानी कि गंगा नदी, सिंधु नदी और इधर सतलज नदी जितने भी हैं उनके द्वारा जो ये भी सिंचित भूमि है, ये क्या है, बहुत ही उपजाऊ है, जिसमें बिहार, हमारा बिहार भी आता है। यहाँ पे बिहार है तो हमारा बिहार भी आता है। तो ये ये वाला जो एरिया है इसको क्या बोलते हैं, उत्तर का पर्वतीय मैदान बोलते हैं। क्या बोलते हैं, उत्तर का पर्वतीय मैदान। और यहाँ पे, यहाँ की जो भूमि है वो बहुत ही उपजाऊ है और यहाँ पे क्या है, कृषि बहुत अच्छे तरीके से किया जाता है, ठीक है। तो यह है भारत का उत्तरी मैदान, ठीक है। अब नेक्स्ट जो सेक्शन है वो क्या है, दक्षिण के पठार के अंतर्गत उत्तर में नर्मदा और तापी नदी बह, ताप्ती नदी बहती है। इस भाग में विंध्य तथा सतपुड़ा की पहाड़ियाँ जो उत्तर भारत को दक्षिण भारत से पृथक करती हैं। अब आते हैं सेंट्रल इंडिया के ऊपर। तो यहाँ पे क्या है कि विंध्य और सतपुड़ा की नदियाँ बहती है। देख लीजिए यहाँ पे विंध्य और सतपुड़ा की पहाड़ियाँ हैं और इसी के आसपास क्या है, नर्मदा और ताप्ती नदी बहती है, ठीक है। ये है नर्मदा और नर्मदा और ताप्ती नदी, और यहाँ पे विंध्य, ये है विंध्य पर्वत इधर, और ये है सतपुड़ा की पहाड़ियाँ। तो ये जो है ना, ये विंध्य और सतपुड़ा की पहाड़ियाँ और नर्मदा नदी और ताप्ती नदी भारत को यानी कि उत्तरी भारत को दक्षिणी भारत से क्या करती है, पृथक करती है, ठीक है। तो ये हो गया सेंट्रल वाला पार्ट। उसके बाद आते हैं दक्षिणी पार्ट। अगर देखें तो फोर नंबर क्या है कि चौथा जो पार्ट है इंडिया को अगर भौगोलिक दृष्टिकोण से बांटते हैं तो वो कौन सा है कि सुदूर दक्षिण के मैदान में गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी के उपजाऊ डेल्टा वाले जो प्रदेश हैं वो मिलते हैं। तो आपको ये दिखाते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या कि ये गोदावरी और कृष्णा और ताप्ती नदी, कावेरी नदी, ये वाला जो एरिया ये क्या है, दक्षिणी भारत का एरिया बोला जाता है। इसके आ, क्या है, डेल्टा वाले मैदान मिलते हैं। तो भारत के जो ये जो चार पार्ट है, कौन, उत्तर में उत्तरी जो क्षेत्र है वो तराई से लेकर के उसके बाद ये सिंधु, गंगा, वाली जो सिंचित जो भूमि है जिसको उत्तर का मैदान बोलते हैं। उसके बाद तीसरा जो एरिया है विंध्य और सतपुड़ा की पहाड़ियाँ और नर्मदा नदी, ये वाला एक चौथा पार्ट हो गया और तीसरा पार्ट हो गया। और ये भारत का चौथा न क्या है कि गोदावरी, कावेरी और कृष्णा नदियों द्वारा सिंचित जो भूमि है उसको क्या बोलते हैं, भारत को चौथे भौगोलिक हिस्से में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है। अब आगे देखते हैं तो क्या करें कि भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत श्रृंखला भारतीय उपमहाद्वीप को पश्चिमी तथा मध्य एशिया से क्या करते हैं, अलग करते हैं। लेकिन इन पर्वतों में अनेक दर्रे जिसको रास्ते बोलते हैं से, जैसे कि खैबर हो गया, बोलन हो गया, गोमल दर्रा हो गया, इन दर्रों के माध्यम से भारत का संपर्क अफगानिस्तान तथा ईरान से बना रहता था। इस दर्रे पहाड़ियों के बीच के सकरे रास्ते होते हैं। अब ये जानते हैं कि हम लोग हम लोगों ने इस मैप में देखा, क्या देखा कि इधर वाला यानी कि इंडिया के जो नॉर्थ वाला पार्ट है यहाँ पे बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं, क्या है, बहुत बड़े बड़े माउंटेन्स है, जैसे हिमालय माउंटेन्स भी क्या है ना, माउंट एवरेस्ट, वो भी भारत के उत्तर में है। तो ये जो पार्ट है ना, ये जो पर्वत है ना, वो भारत को बाकी जो सेंट्रल एशिया है, बाकी के जो एशिया है उसे क्या कर देता है, इसको पृथक कर देता है, अलग कर देता है। अब न लोग इधर से उधर जा सकते हैं ना उधर के लोग इधर आ सकते हैं, लेकिन पहाड़ों के बीच के यानी कि दर्रा क्या होता है उसको समझाते हैं। तो अगर ये हम पहाड़ ड्रॉ करते हैं, ऐसे ऐसे मान लो माउंटेन ड्रॉ करते हैं, तो इनके बीच यानी एक पहाड़ ये हो गया और एक पहाड़ ये हो गया, यानी कि एक चोटी ये है और एक चोटी ये, इसके बीच का जो नीचे वाला पार्ट है इस इससे होकर के लोग क्या कर सकते हैं, एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं, यानी कि इस साइड से लेकर के उस उधर से इधर लोग आ सकते हैं और इधर से उधर, यानी कि दो पहाड़ों के बीच के एक पतले जो संकरे रास्ते होते हैं उसको क्या बोलते हैं, दर्रा बोलते हैं। जैसे ये ये जो पतला छोटा सा रास्ता है दो पहाड़ों के बीच वाला, इसको हम क्या बोलेंगे, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको दर्रा बोलेंगे। तो ठीक इसी तरीके के दर्रे कौन कौन से हैं, तो खैबर दर्रा हो गया, बोलन दर्रा हो गया, गोमल दर्रा हो गया, और इन दर्रों के माध्यम से भारत का संपर्क अफगानिस्तान तथा ईरान से बना रहता था। ठीक है, यानी कि इन पहाड़ियों के पहाड़ों के होने के बावजूद भी इन दर इन इनके बीच जो दर्रे हैं उनके माध्यम से भारत का संपर्क कहाँ कहाँ से, तो अफगानिस्तान हो गया, ईरान हो गया, यानी कि बाकी जो सेंट्रल एशिया के कंट्रीज़ हैं उनके साथ भारत का संपर्क प्राचीन काल से बना रहता था। दर्रे पहाड़ियों के बीच के सक्रिय रास्ते होते भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में ही मेहरगढ़ जैसे स्थान है, जहां लगभग 6000 वर्ष पूर्व ईसा 6000 ईसा पूर्व में लोगों ने सबसे पहले गेहूं तथा जौ जैसी फसलों को उपजाना आरंभ किया। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड कि 6000 ईसा पूर्व की बात हो रही है। इसका मतलब क्या हुआ कि ईसा मसीह के जन्म के 6000 वर्ष पहले की बात हो रही है, यानी कि जब ईसा मसीह का जन्म हुआ था उसके उससे 6000 वर्ष पहले की घटना के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। और उस समय हुआ क्या था, तो यानी कि यहाँ पे मेहरगढ़ आप यहाँ पे देख सकते हैं।
ये वाला जो एरिया है ना, ये ये वाला जो एरिया है ये मेहरगढ़ का एरिया है, ठीक है। तो यहीं पे 6000 वर्ष पूर्व लोगों ने क्या किया था, सबसे पहले गेहूं तथा जौ जैसी फसलों को उपजाना शुरू किया था। तो जौ और फसलों का उत्पादन उपजाना कहाँ के लोग शुरू किए थे, तो मेहरगढ़ के लोग शुरू किए थे, ठीक है। और भेड़ बकरी तथा गाय बैल जैसे पशुओं को भी पालना शुरू किया था। उत्तर पश्चिम के जो क्षेत्र में ही सिंधु एवं सिंधु एवं इसकी सहायक नदियां बहती है। सहायक नदियां आगे चल करके एक बड़ी में नदी में मिल जाती है। लगभग सैंतालीस सौ ईसा पूर्व यानी कि सैंतालीस सौ यानी कि पच्चीस सौ ईसा पूर्व साल पहले इन्हीं नदियों के किनारे नगरीय सभ्यता का विकास हुआ था। यानी कि आपको इस मैप में दिखाते हैं कि सिंधु नदी कहाँ पे है। तो ये है सिंधु नदी और ये सिंधु झेलम हो गया, चेनाब हो गया, रावी हो गया, सतलज हो गया, ब्यास हो गया, ये सब क्या कहलाएंगे, सिंधु नदी की सहायक नदी कहलाती है। ये सहायक नदी क्या होती है, तो मान लो फ्रेंड्स कि ये है गंगा नदी, ठीक है, गंगा नदी बहती है। अब गंगा नदी के में बहुत सी छोटी छोटी नदियां आकर के अपना पानी छोड़ जाती हैं, यानी कि गंगा नदी ये जो बह रही है इसमें अपनी छोटी छोटी जो नदियां अपना पानी ला करके गंगा नदी में छोड़ देगी और गंगा नदी ले जा करके बे ऑफ बंगाल में गिरा देगी। तो ये जो छोटी नदियां जो गंगा नदी को अपना पानी देती है वो छोटी नदियां गंगा नदी की क्या कहलाएगी, सहायक नदी कहलाएगी। यानी कि सहायता कर रही है एक तरीके से बोले कि नदी का काम क्या है, वाटर को क्या करना, फ्लो, वाटर फ्लो होते रहता है उसमें, तो उसमें धारा बनी रहती है, तो उस धारे को कौन सपोर्ट करता है, छोटी छोटी नदियां अपना पानी ले जा करके गंगा नदी को देगी। तो एक तरीके से क्या कहलाएगी वो, ये जो छोटी नदियां वो बड़ी नदी की क्या कहलाती है, सहायक नदी कहलाती है। तो यहाँ पे आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं कि सिंधु नदी में बहुत सी जैसे नदियाँ हैं, जैसे झेलम हो गया, चेनाब हो गया, रावी हो गया, सतलज हो गया, ब्यास हो गया, ये सारी नदियाँ अपना पानी किस में ला करके छोड़ रही है, सिंधु नदी, और सिंधु नदी आकर के अरेबियन सी में गिर जाती है, ठीक है। तो ये छोटी नदियाँ क्या कहलाएंगी, सहायक नदी, ये क्लियर हो गया। उसके बाद देखो ये जो सिंधु नदी वाला क्षेत्र दिख रहा है, यहीं पे लगभग पच्चीस सौ पच्चीस सौ ईसा पूर्व और आज से सैंतालीस सौ साल पहले, आज से सैंतालीस सौ साल पहले और पच्चीस सौ ऐसे भी बोल सकते हैं, या तो पच्चीस सौ वर्ष ईसा पूर्व बोल सकते हैं या फिर आज से सैंतालीस सौ साल सैंतालीस सौ वर्ष पहले की बात है। यहाँ पे सिंधु नदी के आसपास वाला जो एरिया है, यहाँ पे सबसे पहले पहला शहर विकसित हुआ था, फर्स्ट सिटीज़। तो एक मूवी आई थी मोहनजोदारो, अगर आप वो देखे होंगे तो आ, उसी के ऊपर बनाया गया, यानी कि यहाँ की जो सिंधु नदी की जो सभ्यता थी उसी के ऊपर बनाया गया था। मोहनजोदारो एक जगह है, वहीं उसी के उसी के ऊपर क्या है एक मूवी बनाया गया था ऋतिक रोशन के द्वारा, तो आप देख सकते हैं तो समझ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उपमहाद्वीप के उत्तर उत्तर में, यानी कि जो हमारा उपमहाद्वीप है, भारतीय उपमहाद्वीप है, इसके उत्तर में, उत्तर पूर्व में गैरो तथा गैरो, खासी और जयंतिया, मिश्मी और नागा पहाड़ियाँ हैं। इन पहाड़ियों के नाम पर ही यहाँ के आदिवासी मानव समूह की पहचान है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वाला जो एरिया ना, यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, ये वाला जो एरिया है ये गैरो की पहाड़ियाँ हैं, गैरो, खासी और जयंतिया।
और मिशमी और नागा, यहाँ पे कुछ पहाड़ियाँ हैं और इन्हीं पहाड़ियों में जो रहने वाले लोग हैं, इन्हीं जंगलों में जो रहने वाले आदिवासी समुदाय हैं, उनका नाम इन्हीं पहाड़ियों के ऊपर रखा गया है, पड़ा है, ठीक है। अब क्या करा है यहाँ पे कि भारतीय उपमहाद्वीप के बीच विंध्य पर्वत और पर्वत विभाजक रेखा है। विंध्य के दक्षिण में ब्रह्मगिरी स्थल पर लगभग तीन हजार स्थान तीन हजार साल पहले लोगों ने महापाषाणी संस्कृति का निर्माण किया था और महापाषाणी संस्कृति में मृतक को दफना कर उसके चारों तरफ बड़े बड़े पत्थर गाड़ दिए जाते थे। तो महापाषाणी जिसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, मैक्रोलिथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं इंग्लिश में, मैक्रोलिथ या फिर महापाषाणी संस्कृति। ये महापाषाणी संस्कृति क्या होती थी? तो फ्रेंड्स इस समय यानी कि जो मैक्रोलिथ वाला जो पीरियड था, मैक्रो का मतलब क्या होता है बड़ा, और लिथ मतलब क्या होता है पत्थर। तो और या फिर Hindi में इसको बोलते हैं महा, और पाषाण मतलब क्या होता है पत्थर, यानी कि बहुत बड़े बहुत बड़े पत्थरों वाला संस्कृति। तो ये संस्कृति था क्या, इसको पहले समझते हैं। तो फ्रेंड्स इस समय इस समय के यानी कि महापाषाणी युग के जो रहने वाले लोग थे वो क्या करते थे, जब भी किसी की मृत्यु हो जाती थी ना तो उसको ज़मीन के अंदर या फिर ज़मीन के ऊपर रख करके, ज़मीन के अंदर थोड़ा सा गड्ढे में डाल करके और उनके ऊपर बहुत बड़े बड़े पत्थर रख देते थे। तो ये जब हिस्टोरियंस ने पाया तो उन्होंने बोला कि ये जो पीरियड था वो क्या था, मैक्रोलिथ वाला था, यानी कि बड़े बड़े पत्थर के चट्टान जो थे वो शवों के ऊपर रखे जाते थे, ठीक है। तो ये था महापाषाणी संस्कृति। तो क्या करें यहाँ पे कि कहाँ पे हुआ था, तो विंध्य के आसपास वाला जो एरिया था वहाँ पे ये संस्कृति मौजूद थी। बहुत पहले महापाषाणी संस्कृति का निर्माण हुआ था। और महापाषाणी संस्कृति में क्या किया जाता था कि मृतकों को दफना कर उसके चारों तरफ बड़े बड़े पत्थर गाड़ दिए जाते थे। विंध्य पहाड़ियों के उत्तर पूर्व एवं ब्रह्मपुत्र नदी के पश्चिम में गंगा तथा उसके सहायक जो नदियां हैं बहती हैं। विंध्य के उत्तर में स्थित कोल्डिहवा और चोपानी मांडो ऐसे स्थल है जहां सबसे पहले चावल और धान उपजाया जाता था। यानी कि विंध्य पहाड़ियों के उत्तर में जो स्थित ये जो जगह है, विंध्य पहाड़ियाँ हैं कहाँ पे, तो वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको फ्रेंड्स देखने को मिलेगा विंध्य की पहाड़ियाँ। तो ये है विंध्य की पहाड़ियाँ, और विंध्य की पहाड़ियों के उत्तर में ये जो स्थल है जिसको क्या बोलते हैं, कोल्डिहवा और चंपानीरा चंपानी मांडो ऐसे स्थल है जहाँ पे सबसे पहले क्या उपजाया गया था, तो चावल। तो फ्रेंड्स कोई आपसे पूछ सकता है या फिर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत में सबसे पहले धान की खेती कहाँ हुई थी, तो विंध्य के उत्तर में स्थित जो जगह है कौन सा, कोल्डिहवा और चोपानी मांडो ऐसे स्थल है। यहीं पे क्या हुआ था, धान की फसल उपजाया गया था सबसे पहले। उत्तर भारत में बहने वाली नदी गंगा के दक्षिण का जो क्षेत्र प्राचीन काल में मगध के नाम से जाना जाता है, यहाँ के शासक बहुत ही शक्तिशाली थे और उन्होंने यहाँ कई विशाल साम्राज्य की स्थापना भी की थी। भौगोलिक रूपरेखा के इस विवरण से स्पष्ट है कि इस महाद्वीप, इस उपमहाद्वीप में यद्यपि अलग अलग क्षेत्रों में लोग अपने अपने ढंग से मानव सभ्यता का निर्माण कर रहे थे, परंतु ये कभी एक दूसरे से अलग नहीं रहे। ये लोग ऊंचे पर्वतों, पहाड़ियों, रेगिस्तानों नदियों तथा समुद्रों में जोखिम उठाकर एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र की यात्रा करते थे और उपयोगी वस्तुओं का विनिमय यानी कि खरीद बिक्री करते थे। तो फ्रेंड्स इतने सारे अस, अ, क्या है असुविधाओं और असमानताओं के होने के बावजूद भी लोग एक जगह स्थिर नहीं रहते थे। एक जगह से दूसरे जगह, एक जगह से दूसरी जगह लोग क्या करते थे, ट्रैवल करते थे। और लोग ट्रैवल क्यों करते थे? तो लोग ट्रैवल इसके अलावा लोगों को शिक्षा देने के लिए यानी कि या तो व्यापार करने के लिए, खरीद बिक्री करने के लिए, या फिर लोगों को शिक्षा देने के लिए जो गुरु होते थे वो एक जगह से दूसरी जगह धर्म गुरु हमेशा भ्रमण करते रहते थे। यहाँ तक कि भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर के लोग भी भारत के अंदर यानी कि बोलम बोलन और गोलन दर्रा के गोमल दर्रा के रास्ते भारत आते रहे और आवागमन से क्या है हमारी संस्कृति और जो परंपरा है वो क्या हुई, समृद्ध हुई। अब बात करते हैं कि हमारे देश का नाम, तो हम लोग अपने देश के भारत का नाम बताइए कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं कि भारत को और किस किस नाम से जाना जाता जाता है। जैसे कि बोले भारत, इंडिया, हिंदुस्तान, आर्यावर्त, बहुत से नाम हैं। तो कुछ ऐसे नाम है। तो ये नाम कहाँ से आए? इस ये जो जगह है इस जगह का नाम यानी कि ये जो जगह है इस जगह का नाम भारत क्यों पड़ा? ये वाला जो जगह है इसका नाम, इसको हम, ये हमारा देश है तो ये जो ये क्षेत्र है इसको भारत क्यों बोला गया, हिंदुस्तान क्यों बोला गया, आर्यावर्त क्यों बोला गया, इसको जम्बू द्वीप भी बोलते हैं, तो ये जम्बू द्वीप क्यों बोले, इंडिया क्यों बोलते हैं? तो इसका एक इतिहास है। इसका नाम क्या, इस क्षेत्र का जो नाम है वो इंडिया क्यों पड़ा, इसको समझते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हम अपने देश के लिए हम अपने देश के लिए प्राय इंडिया तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द इंडस से निकला है जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। तो इंडस का मतलब क्या होता है, संस्कृत में क्या बोलते हैं, सिंधु बोलते हैं। लगभग 2500 वर्ष पहले उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु को इंडोस, सिंधु को क्या बोलना उन, उन लोगों ने शुरू किया, सिंधु नदी को वो लोग क्या बोलने लगे, हिंदोस अथवा इंडोस, इंडोस या हिंदोस बोलने लगे। और इसी नदी के पूर्व में स्थित भूमि या प्रदेश को इंडिया कहा। यानी कि ये जो सिंधु नदी है, जब ईरानियों ने भारत में आना शुरू किया तो उन लोगों ने सिंधु नदी को क्या बोला, ये सिंधु नदी है, तो सिंधु नदी को उन लोगों ने क्या बोला, हिंदोस या फिर इंडोस बोला। और इसके पूर्व के ये जो एरिया थे इस एरिया को उन लोगों ने क्या बोला, इंडोस बोला। क्या बोला, इंडिया बोलना शुरू किया। उन इस एरिया को उन लोगों ने क्या बोला, सिंधु नदी के पूर्व वाला जो क्षेत्र था उसको उन लोगों ने क्या बोलना शुरू किया, इंडिया बोलना शुरू किया। कौन, ईरानी और यूनानियों ने। ईरानियों और यूनानियों ने क्या बोलना शुरू किया, इंडिया बोलना शुरू किया। ठीक है, फारसी में यही शब्द हिंद अथवा हिंदुस्तान जैसे नामों की उत्पत्ति का कारण था। और ये जो इंडिया शब्द है इसको फारसी में क्या बोल बोला जाने लगा, हिंद एवं हिंदुस्तान जैसे नामों का उत्पत्ति का कारण बना। तो फारसी में हिंद इन, इंडिया को क्या बोलते थे, हिंद या फिर हिंदुस्तान बोलना शुरू किया उन लोगों ने। इसी तरह एक दूसरी सब मान्यता के अनुसार इस देश का नाम भारत भरत नामक मानव समूह के नाम पर पड़ा, जो उत्तर पश्चिम क्षेत्र में रहते थे। यानी कि भारत के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में जो रहने वाला एक समुदाय था जिसका क्या नाम था, भरत। उस समुदाय का क्या नाम था, यानी कि ये वाला जो एरिया है, इस एरिया में एक, आ, आ, सम, आ, एक समुदाय रहता था, एक ग्रुप के लोग रहते थे जिनको भरत बोला जाता था। और ऐसा माना जाता है कि इन्हीं, ये जो भरत समुदाय था, इन्हीं की, इन्हीं के नाम पे ये वाला जो क्षेत्र है इसका क्या नाम पड़ा, भारत पड़ा। ठीक है, तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। उसके बाद क्या कहते हैं कि उत्तर पश्चिमी रहते, इसका उल्लेख ऋग्वेद में है। और ये जो भार-, भारत का नाम भरत के, भरत का, ये जो भरत समुदाय से इस क्षेत्र का नाम भारत क्यों पड़ा, इसका उल्लेख जो है वो ऋग्वेद में है। ऋग्वेद में क्या है, मिलता है। अतः प्राप्त, प्रा-, प्राप्त स्रोतों एवं साक्ष्यों के आधार पे आप प्राचीन भारत के इतिहास को, अ, की आगे के अध्याय में पढ़ेंगे। और प्राचीन काल में भारत में मानव जीवन कैसा था, प्रारंभिक समाज कैसा था और इसका क्रमिक विकास कैसे हुआ, यह सब आप अगले अध्याय में पढ़ेंगे, यानी कि नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। ठीक है, क्या पढ़ेंगे कि प्राचीन काल में भारत में मानव जीवन कैसा था, यानी कि प्राचीन सा-, अ, समय में मा-, भारत में लोग मानव जो थे वो कैसे रहते थे, प्रारंभिक समाज कैसा था, समाज का विकास कैसे हुआ, लोगों ने खेती करना कैसे शुरू किया, इन सारी चीज़ों को हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। इसका क्रमिक विकास कैसे हुआ, ये सब जो ची-, बातें हैं वो हम कहाँ पढ़ेंगे, अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। तो, अ, इस, अ, चैप्टर के कुछ क्वेश्चन हैं उनको देख लेते हैं। ठीक है, तो पहला है, तो इस, अ, वीडियो को यहीं तक रहने देते हैं। ये जो चैप्टर है का क्वेश्चन आंसर है, इसका एक नेक्स्ट अलग वीडियो बनाएंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में अभी तक के लिए इतना ही। और अगर आप, अ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसके, अ, चैप्टर 2 का जो क्वेश्चन आंसर है उस वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।